आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन्थेल्पी के बारे में इन्थेल्पी क्या होती है एक्जाम में काफी कुछ होता है इन्थेल्पी के बारे में जैसे हमने इन्टर्नल एनर्जी के बारे हैं पढ़ाता कि इन्टर्नल एनर्जी क्या होती है तो it is a sum of internal energy and PV energy of any system under given sets of conditions इसको ओल इंथेल्पी, इंथेल्पी को हम एच से डिनोट करते हैं और यह होता है sum किसका internal energy का और PV energy का pressure volume energy का ठीक है और इंथेल्पी को ही हम बोलते है heat content, इंथेल्पी को हम किसके नाम से जानते हैं heat content के नाम से जानते हैं एक बात और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जाए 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 वीडियो आप तक easily पहुँच जाए और जितनी जाए जाए हो सकते हैं वीडियो को अपने फ्रेंज अपने शेर करें चलिए आए देखिए इंधल्पी जो होता है क्या बोला हमने सम होता है किसका internal energy का और PV energy का इंधल्पी जो है जब हमने इस chapter को शुरू किया था शुरू की वीडियो में हमने बात की दोटरह की properties होती है एक होती है extensive एक होती है intensive जो amount of substance पे depend करती है quantity पे depend करती है और जो amount of substance पे depend नहीं करती है वो क्या होती है, intensive property होती है जैसे इंधल्पी की बात करें सम के बराबर है internal energy के और PV energy के अब जितना ज्यादा gas का amount होगा उसकी internal energy उतनी ज़्यादा होगी और उसकी PV energy उतनी ज़्यादा होगी मतलब amount पर depend हो रहा है लेकिन जैसे pH हो गया हमारा अगर हम एक drop लेते हैं blood की तो उसका pH जितना है उतना ही 100 drops का होगा अलग तो pH नहीं होगा ना कि हमने अगर एक बुंद पानी ली उसका pH चेक किया 7 आया तो अगर हम 100 बुंद पानी की लेते हैं तो उसका pH ज़्यादा आजाएगा असा तो नहीं है ना pH तो सिम रहने वाला है और boiling point के बात करते हैं एक लिटर पानी को boil करते हैं उसका boiling point भी 100 degree Celsius है इंपोर्ट पानी की एक जैसा कि हमने बात की थी कि internal energy की हम exact value calculate नहीं कर सकते हैं चेंज इनिंटरनल energy calculate करते हैं तो अगर हमें internal energy की ही exact value पामालूम नहीं है तो हम enthalpy की exact value कैसे निकाल सकते हैं नहीं निकाल सकते हैं तो हमेशा जिहान रखना है कि absolute value of enthalpy cannot be measured because absolute value of internal energy cannot be known क्योंकि हम internal energy के absolute value यह नहीं पता है तो enthalpy की कैसे निकलेगी तो इसलिए हम हमेशा change in enthalpy निकालते हैं क्या निकालते हैं change in enthalpy हम हमेशा measure करते हैं अगला point अगला special point क्या है कि change in enthalpy किसके बराबर होती है तो जैसे कोई reaction है reaction क्या है reactant gives product तो जो change in enthalpy होती है वो होती है enthalpy of product minus enthalpy of reactant product क्या है यहापर product जैसे reaction है a plus b gives c plus d c plus d क्या है यहापर product है और a plus b क्या है reactant है तो जो change in enthalpy होगा वो हमारा हो जाएगा enthalpy of product मतलब enthalpy of c plus enthalpy of d minus enthalpy of reactant मतलब enthalpy of a plus enthalpy of b ठीक है तो del h जो है हमारा आगया summation of h of b माइनस summation h of r तो del h positive होता है अगर del h की value plus आती है plus आती है इसका मतलब product की enthalpy ज़ादा है और reactant की enthalpy क्या है कम है तो enthalpy बड़ी है न, enthalpy समझना del H के होता है, summation of enthalpy of product minus summation of enthalpy of reactant अगर del H की value positive आ रही है, इसका मतलब reactant की enthalpy कम है product की enthalpy के है, जादा है अब reactant की enthalpy कम थी, यहाँ पर जादा होगी इसका मतलब energy gain हुई है, energy absorb हुई है, मतलब heat absorb हुई है और heat जब absorb होती है, तो reaction कौन सा होता है, endothermic reaction होता है और अगर मैं बोल रहा हूँ कि del H की value negative आ रही है del H negative कब आएगा, जब reactant की enthalpy जादा होगी और product की enthalpy कम होगी, तब जो कम में से जादा को minus करेंगे, minus आएगा तो पहले energy क्या थी, जादा थी, फिर react, product की energy क्या होगी, कम होगी तो इसका मतलब heat क्या होगी, evolve होगी, तो heat evolve और जब heat evolve होती है, तो कौन सा reaction होता है, वो exothermic reaction होता है, तो इतना clear हुआ, तो हमेशा धिहान रखना है कि enthalpy जो होती है, वो क्या होती है, enthalpy is a sum of internal energy and pv energy of any system under given sets of condition h से denote करते है, h होता है, वो u plus pv के बराबर होता है तो h को तो हम find out करने सकते हैं, हमारा formula जो होता है, वो होता है del h बराबर del u plus p del v, यह formula होता है, विकोज हम change निकालते है इसे कि इसकी exact value हमें पता नहीं है, तो इसकी भी निकलेगी, तो हम change निकालते हैं, हमेशा, ठीक है, और अगर change कैसे निकालते हैं, समझ आ गिया कि product में से product minus reactant करते हैं clear हुआ, और कब exothermic reaction होगा, कब endothermic reaction होगा, यह condition भी मैंने समझा दी तो आज की इस video में इतना ही था, छोटी सी video थी, आज की enthalpy के बारे में, ज्यादा time waste ना करते हुए छोट-छोटी videos हम बनाएंगे इन topics के ओपर, ताकि easily topics, जब भी हमें time मिले, तो हम थोड़ा सा time निकालके, एक topic अपना cover कर लें, हमारी video भी ना छुटे तो प्लीज अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अपने friend circle में भी इन videos को share करें, जितना जादा हो सकते हैं, और video को like कर दें